टाइटैनिक का मलबा कैसा दिखता है? अरे कचरा देखने की जिज्ञासा, कोई जिज्ञासा है क्या? इंसान ने रखा चाँद पे पहला कदम, सबने बजाई तालियाँ। हम चाँद पे जाके लाए हैं मिट्टी का ढेला, चाँद की धूल, ये लो तुम्हारी आँखों में झोंकने के लिए, बजाओ ताली। बंदर की तरह बंजी जंपिंग करो, चिंपांजी की तरह ट्रैकिंग करो माउंटेन पे, पक्षी की तरह वो पैराग्लाइडिंग करो, इसके लिए मिला है क्या मानव जीवन? It is foolishness. ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्तस्वामिन् इति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंदा श्री अद्वैत गदाधरा श्रीवासादि गौर भक्त वृंदा। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे रामा हरे रामा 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 हरे हरे। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे श्रीगुरुं दीनतारिणं। यत्कृपातमहं वंदे श्री परमानंदमाधवं। सोऽलंकृशिष्ट भगवान वचांसि मे। हरे कृष्णा। तो आज हम एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक पे चर्चा करने जा रहे हैं, जिसकी न्यूज़ जो है, हाँ, जैसे ही आप, अगर आप क्या खोलते हैं, एप्लीकेशन खोलते हैं न्यूज़ का या यूट्यूब खोलते हैं, तो कोई ना कोई वीडियो उसका पॉपअप हो जाता है। तो वो है, हाँ, हाल ही में अटलांटिक ओशन में एक पनडुब्बी, एक सबमरीन जिसका नाम है टाइटन, जिसके अंदर पाँच अरबपति लोग सवार थे। एंड अनफॉर्चुनेटली वो पनडुब्बी जो है वो डूब जाती है ओशन में, और पाँचों के पाँचों ये अरबपति जो हैं इनकी मृत्यु हो जाती है, डेथ हो जाती है।
हम पूरी संवेदना व्यक्त करते हैं कि हाँ, उनकी जो मृत्यु है ये इस प्रकार से होना बहुत बड़ा मिसफॉर्च्यून है, उनके परिवार के साथ हमारी संवेदना है। लेकिन इस इंसिडेंस को, इस दुखद घटना को केवल एक न्यूज़ बनाकर नहीं छोड़ देना चाहिए। आज हम इसका इस छोटे से वीडियो में आध्यात्मिक दृष्टिकोण से विश्लेषण, एनालिसिस करेंगे। From the pages of Bhagavad Gita, शास्त्र क्या कहते हैं ऐसे इंसिडेंट्स के बारे में। तो <clears throat> जो लोग नहीं जानते हैं उनकी इंफॉर्मेशन के लिए, अमेरिका की एक कंपनी है जो कि अंडर वाटर टूरिज्म करवाती है और उन्होंने ये एक टाइटन नाम का एक सबमरीन यानी पनडुब्बी, इसके थ्रू क्या करवाते हैं वो, जो अटलांटिक ओशियन में आज से 100 प्लस ईयर्स पहले यानी 1912 में जो टाइटैनिक, जिसको नाम दिया था टाइटैनिक द अनसिंकेबल, कभी ना डूबने वाला जहाज, जो पहली ही जर्नी में डूब गया और 1500 से ज्यादा लोगों की डेथ हो गई उसमें। तो उसका जो मलबा है वो अभी भी ओशियन के, हाँ, उसके बॉटम पे पड़ा हुआ है। तो लोगों को पता नहीं <clears throat> ऐसी क्या क्यूरियोसिटी होती है, क्या इंक्विजिटिवनेस होती है, क्या उनको थ्रिल मिलता है उस कचरे को देखने में कि लोग लाखों करोड़ों खर्च करके कहाँ जाते हैं, समंदर की गहराई में जाते हैं, वो जो वहाँ मलबा पड़ा है, उसका कचरा पड़ा हुआ है, उसको देखने के लिए। आपको जान के आश्चर्य होगा कि ये जो टाइटन पनडुब्बी है, इसमें यात्रा करने का जो शुल्क, हाँ, जो कॉस्ट है, it was two lakh fifty thousand US dollars, दो लाख पचास हजार अमेरिकी डॉलर, यानी करीब करीब आप पाएंगे 2 करोड़ भारतीय रुपए। सोचिए, 2 करोड़ रुपए देकर लोग कहां जा रहे हैं, चंद घंटों के लिए समुद्र की गहराई में जा रहे हैं। क्या देखने के लिए साहब? कचरा देखने के लिए। Great, wonderful. <clears throat> और उसमें दो पाकिस्तानी भी थे जो कि पिता और पुत्र, बाप बेटे। और अगर पाकिस्तानी करेंसी में देखें तो ये अमाउंट आती है सेवन करोड़ पाकिस्तानी रुपी, सात करोड़ पाकिस्तानी रुपए पर हेड, यानी जो पिता पुत्र हैं वो चौदह करोड़ रुपए देकर गए थे क्या करने के लिए? उस मलबे को देखने के लिए। और दुर्भाग्यवश हाँ क्या हुआ वहां पर? उन सभी को मौत का सामना करना पड़ा। एग्जैक्ट कारणों के बारे में अभी भी बहुत सारे हाँ एनालिसिस किए जा रहे हैं, <clears throat> बहुत रिसर्च चल रही है। और जब पता चला कि भाई उस पनडुब्बी का क्या है, उसका कांटेक्ट टूट गया है ऊपर शिप से, कोई कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है, और जितने समय के लिए उन्होंने उसमें ऑक्सीजन हाँ सप्लाई की थी कि इतने घंटे ऑक्सीजन रहेगी, उससे ज्यादा समय हो चुका है। इसका मतलब पता चल गया कि कोई दुर्घटना हो चुकी है। यानी दुनिया के अरबपति लोगों को सबसे सस्ती चीज हवा, सांस लेने की हवा भी नहीं मिली। तो रुपये पैसे से जरूरी नहीं है कि हम हाँ खुशियों को हम खरीद सकें। तो <clears throat> यहां सबसे इंटरेस्टिंग बात क्या है कि ऐसा, ऐसा क्या कारण है कि लोग आजकल, ये तो एक एग्जाम्पल दिया है मैंने, आप पाएंगे लोग टूरिज्म के लिए जाते हैं कहाँ पे, लोग अंटार्कटिका जा रहे हैं। हाँ, पहले के समय में लोग, ये पुराना हो गया है, पहले लोग माउंट एवरेस्ट चढ़ते थे। हाँ, पहले लोग जो हैं, हाँ, और भी अनेक अनेक प्रकार के हाँ जोखिम से भरे हुए, खतरे से भरे हुए टूरिज्म लोग करना चाहते थे। और आज के जो टूरिज्म है ये और भी ज़्यादा खतरे से भरे हुए हैं। तो ये तो हो गया अंडर वाटर टूरिज्म। फिर लोग स्पेस में जाना चाहते हैं, स्पेस स्टेशन, सब ऑर्बिटल हाँ टूरिज्म। तो और इनमें इतना रिस्क होता है कि बाकायदा वो लोग फॉर्म भरते हैं कि हमारी जान भी जा सकती है, बट we accept it, हम स्वीकार करते हैं। तो अगर हम शास्त्रों के दृष्टिकोण से देखें तो ये जो इनक्विजिटिवनेस है, क्यूरियोसिटी, इसे बोला गया है जिज्ञासा। हमारी जो जिज्ञासा है, क्योंकि जिज्ञासा करना एक मनुष्य का स्वभाव है। एक पशु जो है उसकी जिज्ञासा बहुत लिमिटेड होती है।
जो जीव जंतु जानवर हैं उनकी जिज्ञासा किसमें होती है? केवल चार चीजों में, आहार, निद्रा, भय, मैथुन। ईटिंग, स्लीपिंग, मेटिंग, डिफेंडिंग। कहां खाना मिलेगा, कहां सोने को मिलेगा, शेल्टर मिलेगी, कैसे मैं अपनी आत्मरक्षा, कैसे मैं अपने आप को डिफेंड कर सकता हूं, और मैथुन, मेटिंग, हाँ, सेक्स, कहां पे सेक्स पार्टनर मिलेगा। बस इन चार चीजों में क्या है, एक जानवर की, हाँ, जिज्ञासाएं होती हैं। लेकिन वेदांत सूत्र कहता है कि जब हमें मानव जीवन मिला है तो एक मानव जीवन में हमारी जिज्ञासा क्या होनी चाहिए? अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। अथा तो, अरे भाई अब मिला है मानव शरीर, अब इसमें केवल और केवल ये जिज्ञासा मत करो जो जानवर भी कर रहे हैं। ब्रह्म जिज्ञासा, अब जिज्ञासा करो। ब्रह्म जिज्ञासा मतलब स्वयं के बारे में जिज्ञासा करो, मैं कौन हूं, कहां से आया हूं, जीवन का क्या उद्देश्य है, ये जो क्रिएशन है, सृष्टि है, इसके पीछे क्या पर्पस है। इन प्रश्नों को करो। ये नहीं कि ये टाइटैनिक का मलबा कैसा दिखता है, अरे कचरा देखने की जिज्ञासा कोई जिज्ञासा है क्या? लेकिन क्या है, क्योंकि लोग जो हैं कलयुग में, मेजॉरिटी ऑफ पॉपुलेशन क्या है, वो गॉडलेस है। वो लोग भगवान को नहीं मानते, शास्त्रों को नहीं मानते। भगवान को मानेंगे तो नेम सेक के लिए मानेंगे। इन गॉड वी ट्रस्ट. अगर डॉलर के नोट पे लिख दिया इन गॉड वी ट्रस्ट, तो पूछो ना कि गॉड क्या चाहता है हमसे। So this is the problem in Kaliyuga, people are godless. तो हम पाते हैं जो गॉडलेस सिविलाइजेशन है उसमें क्या होता है, उसमें लोगों की जिज्ञासाएं जो हैं वो दिग्भ्रमित हो जाती हैं, मिस डायरेक्टेड हो जाती हैं। तो ये कलयुग की सिविलाइजेशन क्या है? It is a misdirected civilization. इसलिए देखिए कितना अनाप शनाप रुपया लोग खर्च कर रहे हैं, करोड़ों रुपया देकर जा रहे हैं क्या देखने के लिए? हाँ, लोग कचरा देखने के लिए करोड़ों रुप-, करो-, हाँ, करोड़ों रुपये पे खर्च कर रहे हैं लोग। लोग जा रहे हैं कहां पर आज? बोले मून पे जाना है हमको, मार्स पे जाना है। अरे आज से 50 साल पहले गए थे ना, नासा ने लॉन्च किया था अपोलो मिशन। उस जमाने में 1969 में 30 बिलियन यूएस डॉलर खर्च करके कहां गए साहब? हम मून पे पहुंचे। इंसान ने रखा चांद पे पहला कदम, सबने बजाई तालियां, मजा आ गया। हाँ, इंसान चांद पे पहुंच गया, ठीक है भाई। चांद पे पहुंचकर अरबों डॉलर खर्च करके क्या लाया वहां से? मिट्टी का ढेला। हम चांद पे जाके लाए हैं मिट्टी का ढेला, चांद की धूल, ये लो तुम्हारी आंखों में झोंकने के लिए, बजाओ ताली।
बड़ा काम किया साहब, करेक्ट। अब चांद से मन भर गया, अब कहां जाएंगे? अब मंगल पे जाएंगे, मार्स पे जाएंगे। सो फूलिश सिविलाइजेशन। श्रीमद् भागवतम कहती है नूनम प्रमत्ता कुरुते विकर्मा यद इंद्रिय प्रीतया प्रणोति। नूनम प्रमत्ता कुरुते विकर्मा, नूनम मतलब सर्टेनली, निश्चित रूप से, प्रमत्ता मतलब मैड, और प्रा मतलब प्रकृष्ट रूपेण मत्ता, कंप्लीटली मैड। ये जो वर्तमान सभ्यता है ये क्या है? ये पूरी तरह से पागल है। कुरुते विकर्मा, विकर्मा मतलब जो शास्त्रों ने मना किया है उन्हीं कार्यों को ये लोग करेंगे, यानी पाप कर्मों में लोग लिप्त होंगे और अपना मानव जीवन बर्बाद कर देंगे। अरे भाई, समुद्र के अंदर जाने की जरूरत क्या है देखने के लिए? स्पेस में जाने की जरूरत क्या है? इतनी सारी प्रजातियों में हम घूम चुके हैं। अगर हम देखें तो जो पद्म पुराण है वो हमें बताता है कि रियल थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, जिसको कि डार्विन ने कॉपी किया, लेकिन नकल में भी अकल चाहिए ना, तो जो एक्चुअल थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन है वो पद्म पुराण में दी गई है कि जो आत्मा है ये क्या है? ये अनेकानेक प्रकार के शरीरों में क्या कर रही है? ये भ्रमण कर रही है। जलजा नव लक्षाणी स्थावरा लक्ष विंशति कृमियो रुद्र संख्या क्या पक्षिणाम दश लक्षणम चतुर्लक्षाणि मनुषा त्रिशत लक्षाणि पशवा चतुर्लक्षाणि मानुषा अशीतिम चतुरांश्चैव लक्षांतान जीव जातिषु। यानी जो हम कभी सुनते हैं ना, 84 लाख योनियां, प्रजातियां, स्पीशीज होती हैं, उनका पूरा डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि 9 लाख योनियां, प्रजातियां वो हैं पानी के अंदर, 20 लाख पेड़ पौधे, 11 लाख प्रकार के क्या हैं कीड़े मकोड़े, और 10 लाख प्रकार के पक्षी, 30 लाख प्रकार के पशु और 4 लाख प्रकार के मनुष्य। कितने हो गए काउंट कीजिए आप, 84, 84 लाख। तो ये कोई माइथोलॉजी नहीं है, इट इज ए फैक्ट। तो जब ये आत्मा एक जलचर एक्वेटिक बॉडी में थी, मछली, हाँ, घड़ियाल, हाँ, क्रोकोडाइल, व्हाटएवर, अरे तो हमने समुद्र का कोना कोना नाप लिया है भाई। अब मानव शरीर मिला है, उसमें भी वही काम करो जिस जो हमने कब कर लिया, जब हम किसमें थे, हम मछली की योनि में थे, करेक्ट। तो अगर हम जब एक्वेटिक स्पीशीज में थे वही काम अगर किसमें करते हैं, मानव शरीर मिलने पे करते हैं, तो बेवकूफी है ना। लेकिन नहीं, उन्हें लगता है ये थ्रिल है।
तो this is the problem, the madness is misunderstood as thrill, advancement. इसलिए देखिए आप क्या-क्या लोगों ने स्पोर्ट्स डेवलप कर लिए हैं ये, हाँ, sky diving, paragliding, bungee jumping, हाँ, माउंटेनियरिंग, ट्रैकिंग। अरे भाई जरूरत क्या है? मानव शरीर, हाँ, शास्त्र कहते हैं कि ये जो चौरासी लाख योनियाँ हैं, भ्रमद्भिर पुरुषै प्राप्यम मानुषम जन्म पर्ययत। इन चौरासी लाख प्रजातियों में घूमने के बाद में क्या मिला है? मानव जन्म मिला है। अरे इसमें भी वही काम करो, इसमें भी क्या करो, ओशियन डाइविंग करो मछली की तरह, बंदर की तरह बंजी जंपिंग करो, चिंपांजी की तरह, हाँ, माउंटेनियरिंग, ट्रैकिंग करो माउंटेन पे, पक्षी की तरह वो पैराग्लाइडिंग करो। इसके लिए मिला है क्या मानव जीवन? It is foolishness. शास्त्र कहते हैं डोंट वेस्ट इट. लेकिन लोग क्या कर रहे हैं आज? आज एडवांसमेंट के नाम पे, मॉडर्नाइजेशन के नाम पे, आधुनिकता के नाम पे, हाँ, ये जो पागलपन है, हाँ, मैडनेस है, इसको बढ़ावा दिया जा रहा है। इतना हार्ड अर्न्ड मनी क्या करते हैं उसको लोग, ऐसे बेवकूफी भरे, हाँ, सो कॉल्ड उनके पैशंस उनमें पानी की तरह बहा देते हैं। शास्त्र कह रहे हैं अब क्या मिला है? लब्ध्वा सुदुर्लभमिदं बहु संभवान्ते मानुष्य जन्म अर्थदम अध्रुवम अपीह धीरः। अरे भाई ये चौरासी लाख प्रजातियों में, योनियों में घूमने के बाद अब मिला है मानव जन्म, अब इसको बर्बाद मत करो। हाँ, अब क्या करो? अर्थदम, इसको मीनिंगफुल बनाओ। Don't lead a meaningless life. एक अर्थहीन जीवन मत जियो, एक अर्थपूर्ण जीवन जियो। तूर्णम यतेत न पतेत अनुमृत्यु यावत, क्योंकि मृत्यु जो है कब मृत्यु हो जाएगी ये पता नहीं है। इन पाँचों अरबपतियों को ये पता नहीं था कि इनको सबसे सस्ती चीज यानी सांस वो भी नहीं मिलेगी। सोचिए आप, क्या उनको पता था कि ये उनकी अंतिम यात्रा होगी? कभी मृत्यु हो सकती है, किसी भी क्षण मृत्यु हो सकती है। So don't be slow, be fast. मृत्यु हमारा पीछा कर रही है। इससे पहले कि ये जो डायमंड अपॉर्चुनिटी मिली है, ये मानव शरीर हमको मिला है, इससे पहले कि ये शरीर हमसे छिन जाए, चला जाए, हा? क्या करो? निश्रेयसाय। ये मानव जीवन का उद्देश्य है सेल्फ रियलाइजेशन, आत्म साक्षात्कार, गॉड रियलाइजेशन, भगवत साक्षात्कार। उसके लिए हार्ड वर्क करो, उसके पीछे भागो, वो सबसे थ्रिलिंग एक्सपीरियंस है। बाकी सारे जो थ्रिलिंग एक्सपीरियंस है ना, वो मोमेंटरी हैं, कुछ क्षण के लिए हैं। चांद पे गए, दो चार घंटे रहे और आ गए, खत्म। बट ये सबसे थ्रिलिंग एक्सपीरियंस हमको मिलेगा यदि हम क्या करते हैं, अगर हम आत्म साक्षात्कार के मार्ग पे बढ़ते हैं। तो इस प्रकार से शास्त्र आगे समझा रहे हैं कि निर्देहमाद्यम सुलभम सुदुर्लभम प्लवम सुकल्पम गुरुकर्णधारम मयानुकूलेन नभस्पतेरितम पुमान भवाब्धिम न तरेत स आत्महा। ये जो मानव शरीर है ये क्या है? निर्देहम, ये एक बहुत अच्छी बोट है। केवल मानव शरीर, कोई पशु का शरीर नहीं, पक्षी का शरीर नहीं, कीड़े मकोड़े का शरीर नहीं, क्योंकि इस शरीर में कौन बैठा है? आत्मा बैठी है पैसेंजर की तरह। तो केवल ये जो ह्यूमन बॉडी है ये एक सूटेबल बोट है, उपयुक्त नौका है ये, और इसमें जो पैसेंजर बैठा है आत्मा, वो केवल इसी बोट में बैठकर इस संसार सागर को पार कर सकती है। जो आत्मा, हाँ, कुत्ते, बिल्ली, पशु, पक्षी के शरीर में बैठी हुई है, उन शरीरों में यह फैसिलिटी नहीं है कि संसार सागर को पार करवा दें। तो क्या कीजिए, अगर हमें समुद्र को पार करना है तो हमें क्या चाहिए? एक्सपर्ट कैप्टन चाहिए। वो एक्सपर्ट कैप्टन कौन है? हाँ, वो है गुरु कर्ण धारम, एक प्रामाणिक आध्यात्मिक गुरु। क्या कीजिए, उनको अपने जीवन का, हाँ, आप उनको अपने जीवन का इस कप्तान, कैप्टन बनाइए। वो हमको गाइड करेंगे, वो क्या करना है क्या नहीं करना है। और अगर हमें जिस दिशा में जाना है उसी दिशा में क्या चल रही हो, हवाएं चल रही हो, फेवरेबल विंड्स, तो जर्नी क्या होगी, सुपर फास्ट हो जाएगी। तो वो हवाएं क्या हैं? वो हैं भगवान के दिए गए निर्देश, जैसे भगवत गीता, श्रीमद् भागवतम। तो ये जो शास्त्र हैं, वैदिक शास्त्र, ये क्या हैं? ये फेवरेबल विंड्स हैं। तो मानव शरीर मिल गया जो क्या है, सूटेबल बोट है। एक प्रामाणिक आध्यात्मिक गुरु, उनका आश्रय हम ग्रहण कर सकते हैं, वो फैसिलिटी भी अवेलेबल है और शास्त्र भी अवेलेबल है हमारे पास में। लेकिन इन सभी के बावजूद भी क्या नहीं करें, यदि कोई मनुष्य इस संसार सागर को पार नहीं करे तो क्या कहा गया है? आत्महा, वो आत्मा का हत्यारा है। तो आत्मा की कोई हत्या नहीं कर सकता, लेकिन आत्मा को क्या नहीं करना, हाँ ये जो आत्मा है इसका पुनः पतन कर लेना निम्न योनियों में, मानव जीवन में, हाँ भक्ति ना करके, आध्यात्मिक प्रगति ना करके यदि हम क्या करते हैं, निम्न योनियों में पतन हो जाता है, तो उससे बड़ा जो दुख है, हाँ शास्त्र कह रहे हैं वो कितना बड़ा है, जैसे कि कोई व्यक्ति आत्महत्या कर, वो आत्मा की हत्या की तरह बोला गया है। सो वेरी इंपॉर्टेंट, हमें जानना जरूरी है कि इस मानव जीवन को बर्बाद ना करें। ये जो, हाँ, ये जो, हाँ, बचकानी हरकतें, हाँ, लोग कहते हैं हम मैच्योर हो गए हैं, हाँ, अरे ये तो बच्चों वाली हरकतें हैं भाई। केवल और केवल क्या देखने जा रहे हैं साहब, कहीं पर, हाँ, कहीं पर कचरा है, कहीं पर मिट्टी का ढेला है, वो देखने के लिए लोग जा रहे हैं और उसको कह रहे हैं एडवांसमेंट। तो हमें जानना जरूरी है इन चीज़ों में हम अपना बहुमूल्य मानव जीवन बर्बाद ना कर दें। तो इसी जगह क्या कीजिए आप, आप भगवत गीता पढ़िए, जानिए इस भगवत गीता से। गीता कह रही है भाई आप ब्रह्म भुवनाल लोकान पुनरावर्तिनो अर्जुना। अरे तुम चांद पे जाने का प्रयास कर रहे हो, मंगल पे जाने का प्रयास कर रहे हो, अरे अगर इस यूनिवर्स के टॉप मोस्ट प्लेनेट तक भी पहुंच गए, जिसको शास्त्रों में ब्रह्मलोक बोला गया है, तो अभी क्या होगा, वहां पर भी जन्म है और वहां पर भी मृत्यु है, कुछ फर्क नहीं है, वहां से यहां लौट के आना ही आना है। तो क्या करना है, हमें इस जन्म मृत्यु के चक्र से बाहर निकलने का प्रयास करना चाहिए। So this is the very important lesson to be understood from this unfortunate tragedy. हाँ, ये जो एक्सीडेंट हुआ है, इससे हम जानें कि हम हमारी इनक्विजिटिवनेस, क्यूरियोसिटी को शास्त्रों के निर्देशन में गाइड करें और ब्रह्म जिज्ञासा, जीवस्य तत्व जिज्ञासा, यानी आत्म साक्षात्कार, भगवत साक्षात्कार, आध्यात्मिक उन्नति के लिए क्या करें, इस मानव जीवन को हम यूटिलाइज करें। मैं एंड करूंगा एक छोटी सी एनेक्डोट से। श्रील प्रभुपाद एक बार अमेरिका के एक शहर में होते हैं और वहाँ पर वो मॉर्निंग वॉक कर रहे होते हैं। तो एक बहुत बड़ा ग्राउंड होता है, उसकी बाउंड्री के बगल से ही साइड बाय साइड सभी श्रील प्रभुपाद और उनका जो, हाँ, उनके जो ग्रुप है, यानी उनके जो शिष्य हैं अमेरिकन, यूरोपियन। तो प्रभुपाद जी पूछते हैं कि ये इतनी बड़ी बाउंड्री वॉल के अंदर क्या है एग्जैक्टली, कोई गार्डन है? तो ये <clears throat> American नवयुवक बोलते हैं, Srila Prabhupada this is golf court. ये क्या है? यहाँ पर लोग गोल्फ खेलते हैं। तो प्रभुपाद जी कहते हैं गोल्फ आ, क्या होता है गोल्फ? तो वो बताते हैं Srila Prabhupada, golf is a game which is generally played by very rich people. बहुत अमीर लोग जो हैं वही खेल पाते हैं, क्योंकि बाकायदा उनको हाँ मेंबरशिप लेनी पड़ती है इस गोल्फ क्लब की। और क्या होता है इसमें, एक बॉल होती है, एक लंबी सी स्टिक होती है, वो उस बॉल को जमीन पे रखते हैं और उस स्टिक से दे हिट the ball, वो बॉल को हिट करते हैं और वो बॉल दूर जाके गिरती है। फिर वो लोग वहां पे जाते हैं वॉक करके या फिर whatever through some small vehicle, वहां जाएंगे, दोबारा हिट करेंगे जब तक कि उस बॉल को एक होल में, एक गड्ढे में ना गिरा दें। इस बात को सुन के प्रभुपाद जी की आंखों से आंसू आ जाते हैं। बोलते हैं इन लोगों को भगवान की कृपा से इतने अच्छे परिवार में जन्म मिला, इनकी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी है कि इनको कमाने खाने की जद्दोजहद कश्मकश के लिए 12 से 15 घंटे काम नहीं करना पड़ रहा है। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, उस समय का कैसे दुरुपयोग कर रहे हैं, एक बॉल को हिट करके एक गड्ढे में गिराने के लिए। तो आज हम देखते हैं लोगों ने तरीके तरीके निकाल लिए हैं on the name of, on the name of modernization, sports, adventure, thrill, इनके नाम पर क्या कर लिया है, कैसे मानव जीवन का समय बर्बाद किया जाए। तो प्रभुपाद जी को बहुत दुख होता है। वो कहते हैं काश हम इन लोगों को क्या कर पाएं, कन्विंस कर पाएं कि भाई आप ऐसे मानव जीवन को बर्बाद मत कीजिए, एक एक मोमेंट इंपॉर्टेंट है। हाँ, आयुषः एको क्षणो अपि न लभ्यते स्वर्ण कोटि भी सा चेत निरर्थकम नीतः कानो हानि सतो अधिका। चाणक्य पंडित कहते हैं आयु का एक क्षण भी करोड़ों स्वर्ण मुद्राओं को देकर वापस नहीं मिलेगा, तो उसको निरर्थक मत गंवाइए, एक एक क्षण जो है उसको आध्यात्मिक प्रगति के लिए लगाना चाहिए। यही मानव जीवन का प्राइमरी पर्पस है। और वर्तमान कलयुग में आध्यात्मिक प्रगति करने के लिए आप भगवत गीता पढ़िए। भगवत गीता यथारूप, भगवत गीता का सबसे प्रामाणिक और सर्वाधिक पठित संस्करण। और आप हरे कृष्णा मंत्र का जप कीजिए। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, हम आध्यात्मिक प्रगति कर सकते हैं। और इस प्रकार से होने वाले डिस्कोर्सेज का आप लाभ लीजिए। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो so please you can instantly click on the subscribe button and press the black हाँ बेल आइकन, ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहें ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस की। तब तक के लिए हरे कृष्णा।